नमस्कार और गुड मॉनिंग गुड मॉनिंग ओन स्टुडेंट्स है मॉनिका नमा आज हम एड सेकंड लियर का पेपर है फॉर्थ कंपसरी गाइड़ेशन काउंसलिंग यूनिट आपकी थर चल रही है विश्चे श्टादिगम करता हूं है दो निरदेशन उपकरण और प् उनको प्रधान करनी चाहिए कि इस प्रकार के छोटी जटे घरेलूग आरूशन को जूड़ना चाहिए इसके बारे में हम पढ़ेंगे तो फर्स प्रेस में विशिष्ट विद्यालों की इस्तापना यानि कि जो मंदबुती बालक है उन मंदबुती बालकों की शिक्षा के के लिए विशिष्ट विद्यालों की व्यवस्ता होनी चाहिए मंदबुती बालकों की शिक्षा के लिए विशिष्ट विद्यालों की इस्तापना होनी चाहिए विशिष्ट विद्यालों की व्यवस्ता होनी चाहिए क्यों होनी चाहिए क्योंकि मंदबुती बालक जो साध किसी भी प्रकार के विशे वस्तु को समझने में असमर्थ होते हैं ऐसे में अध्यापक और अन्य विध्यार क्यों कर दृष्टी को मंदबुद्धी बालकों के प्रती असानुबुद्धी पूर्ण हो जाता है यानि कि जब मंदबुद्धी बालकों को साधरन कक्षा सिचन के दोरान किसी प्रकार को समझने में असमर्थ होते हैं तो अध्यापक और अन्य विध्यारतियों का जो डृष्टी कोन है जो देखन किसी बालकों को डाटना शुरू कर देते हैं या उनको किसी प्रकार से अफमानित करते हैं तो अध्यापक ऐसे बालकों को जब डाटते हैं या उनको अफमानित करते हैं तो ऐसे में ये बालक अन्य बालकों के समाच जब रूची नहीं दिखा पाते या प्रगति नहीं कर के कारण यानि कि उस पढ़ाय हुए विशे सामगरी में प्रगती न होने के कारण या उसको न समझ पाने के कारण इन बालकों को अध्यापक के डाट का शिकार होना पड़ता है ऐसे में मंदबुद्धी बालकों के लिए विशिष्ट विद्यालों की व्यवस्ता होनी तो विशिष्ट विद्यालों में केवल कक्षाशिक्षण के दोरान फंदरा से बारासे पंदरा चात्रों की उपसतिती में या बारासे बारासे 15 चात्रों का एक कख्षा कख्ष वो उसमें उस कक्छा कक्षे में वो बालक समझ सकें इसे भी प्रकराण को समझ सकें और अपनी समर्थिता उसमें दे सकें इसलिए विशिष्ट विद्यालों के बेवस्ता इन बालकों के लिए होनी चाहिए सेकंड है पाटे क्रम का समायोजन सेकंड है पाठे करम का समायोजन पाठे करम के समायोजन से तात पर गया है कि मंदुपुत्थी बालकों की सीखने की गती धीमी होती है मंदुपुत्थी बालकों की जो सीखने की गती होती है वो धीमी होती है ऐसे में ऐसे बालकों को पाटे करम के अनुसार साथ में उनकी मानसिक शमता के अनुसार उनकी मानसिक शमता के अनुसार उनकी मानसिक इस्तति जैसी है उसके अनुसार ही उनको समयोजित किया जाना चाहिए कहने का मतलब यह है कि जब इनके सिखने की slow learners होते हैं या इनके सिखने की गती जब धीमी होती है तो ऐसी इस्तती में ऐसे बालकों को पाटे करम के अनुसार साथ ही उनकी मानसिक शम्ताओं के अनुसार उनको समयोधित किया जाना चाहिए साथ में जिससे पाटे करम पाटे करम उनकी शम्ता के अनुरूप होगा तो उनके सीखने की जो गती है उनके सीखने की शम्ता में भी विकास होगा और सीखने की गती में भी विकास होगा साथ में उनके अधिगम की योगिता होगी तो अधिगम की योगिता में वो विकास करे next thing start